खरीफ सीजन अपने पीक पर है, जिसके तहत खरीफ सीजन की मुख्य फसल धान की रोपाई बुआई की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। हालाँकि अगेती किस्म के धान भी तैयार हो गए हैं, जो इन दिनों मंडियों में आने भी शुरू हो चुके हैं। इसी बीच यूपी की मंडियों में बासमती धान के दाम में उछाल देखने को मिला है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार पिछले साल की तुलना में इस साल यूपी की मंडियों में बासमती धान के दामों में साठ फीसदी का उछाल दर्ज किया गया है। वहीं हरियाणा की मंडियों में बासमती धान के दाम पिछले साल की तुलना में 20 फीसदी अधिक दर्ज किए गए हैं। खरीफ सीजन अपने पीक पर है और इस दौरान पूसा बासमती 1509 किस्म का धान तैयार होकर मंडियों में बिकने के लिए आना शुरू हो चुका है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक बासमती धान की इस किस्म के दाम अलीगढ़ मंडी में साढ़े छत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिले हैं, जबकि बीते साल इसी मंडी में इस किस्म के बासमती धान के दाम तेईस सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल थे। वहीं दूसरी ओर हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले की मंडियों में पूसा बासमती 1509 किस्म तैंतीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल के आसपास देखने को मिल रही है, जो एक साल पहले सत्ताईस सौ दस रुपये के आसपास देखने को मिली थी। दरअसल बासमती धान के दामों में उछाल के पीछे का मुख्य कारण चावल निर्यात पर सख्ती है। बीते दिनों केंद्र सरकार ने गैर बासमती चावल के निर्यात पर 20 फीसदी शुल्क लगा दिया था। वहीं टूटे चावल के निर्यात पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया गया था। इस वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बासमती चावल के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। एपीडा के आंकड़ों के अनुसार जुलाई में बासमती निर्यात का औसत मूल्य एक हजार अठहत्तर डॉलर प्रति टन था। वहीं मौजूदा समय में निर्यातक साढ़े बारह सौ से साढ़े तेरह सौ डॉलर प्रति टन के हिसाब से सौदे कर रहे हैं। हालाँकि नई फसल को दाम बेहतर मिलते हैं, लेकिन जिस तरीके से दामों में इजाफा हुआ है उससे बाजार विशेषज्ञ बेहतर मान रहे हैं। वहीं इसी बीच बाजार जानकारों का कहना है कि बासमती धान के दामों में नियंत्रण के लिए एक न्यूनतम मूल्य निर्धारित करने की मांग कर रहे हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि इस फैसले से बासमती धान की ऊंची कीमतों को बनाए रखने और कृषि आय को बढ़ावा देने में मदद मिल सकती है। Bureau report, market times TV.